कहते इतना सा गलत होता है या फिर गलत करे। भोला भाला था हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आपसे? Welcome back to my channel. और आज जो है मुझे थोड़ा सा अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है क्योंकि दिल्ली में फिर से ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट हो गई यार। ऑनलाइन क्लासेस का चक्कर बहुत गंदा है क्योंकि दिल्ली में पोल्यूशन का चक्कर और पोल्यूशन की वजह से ऑनलाइन क्लासेस, और ऑनलाइन क्लासेस लेने से अविष्का की आंखों में थोड़ा थोड़ा सा पानी और सर में दर्द शुरू हो गया है, जबकि ऑलरेडी वो चश्मा लगाती है, पर अभी उसका पावर बहुत ज़्यादा नहीं था। पर इसकी वजह से मुझे शायद फिर से अविष्का को जो है वो ले जाना पड़ेगा डॉक्टर के यहाँ और चेकअप भी कराना पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें बहुत है कि दिल्ली में ये सब क्यों हो रहा है, मुझे समझ में नहीं आता। दिल्ली में क्या और जगह भी होता है कि नहीं होता है, I don't know, पर दिल्ली में अक्सर ऐसा हो जाता है कि जब से ये लोगों ने कोविड टाइम से ऑनलाइन क्लासेस का फंडा अपना लिया ना, तब से स्कूल बंद करते हैं और चार दिन के लिए बंद करेंगे तो ऑनलाइन क्लासेस कर देंगे, जिससे बच्चों की आइज़ पे कितना ज़्यादा स्ट्रेन पड़ता है कि आठ बजे से बच्चा बैठा हुआ है और दो बजे तक उठ रहा है। मतलब सोचिए आठ से दो अगर आप भी पाँच छः घंटा लगातार मोबाइल में देखेंगे या लगातार लैपटॉप में देखें तो आपकी आंखों पे क्या असर पड़ेगा।
दूसरी वाला दिखानी
आप नहीं, आप दोनों आँख से देखो। आप दोनों आँख से प्रॉपर देखो, मैं एक आँख से हटा के दूसरे आँख पे कर देता हूँ, ठीक है? ठीक है, हटो।
नो नंबर, कोई नंबर नहीं।
ये सही लग रहा है।
इसमें और इसमें देखिए तो कुछ अलग हुआ।
ये ज़्यादा क्लियर है।
अविष्का को दिखाया और अविष्का का बता दूं पावर बढ़ गया है, 1.25 से लेकर के अविष्का का पावर हो गया है 2.0, बहुत ज़्यादा, मेरे टाइम से भी बहुत ज़्यादा। मैं ये तो इतना नहीं लगा था, सोचिए हमारी इतनी एज में लगा, इनका पहले ही लग गया। तो अब सोचिए ऑनलाइन क्लास की वजह से सर में दर्द, आंखों में थोड़ा सा पानी शुरू हो गया है। पर ये स्कूल वाले पता नहीं क्या है कि जब देखो तब ऑनलाइन क्लासेस का एक फंडा उन्होंने अपना लिया है, जहाँ स्कूल बंद वहाँ पर ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट हो जाती है। और अविष्का को बिल्कुल नहीं पसंद है। चलिए गाना गा देते हैं। भोला भाला था सीधा साधा था मैं तो अनजान था। आ गया था? नहीं नहीं।
नहीं।
और रवि के पापा ऐसे ही ना अविष्का के, के साथ खेलते हैं क्योंकि मेरे से तो हो नहीं पाता है, सही बता रही हूँ। ठंड में तो बिल्कुल बहुत ज़्यादा काम होता है ना, तो काम के चक्कर में खेल नहीं पाती हूँ। अक्सर लोग कहते हैं कि, बहुत सारे लोग कहते हैं उनकी बेटी गलत हो गई, उनकी फला की बेटी गलत हो गई, फला की बेटी गलत हो गई। पर मैं एक बात बस कहूँगी, मतलब कि इस बात पे ज़्यादा तो मुझे टिप्पणी नहीं करनी चाहिए, पर मैं ज़रूर कहूँगी इस बात के लिए कि सुनते हैं कि फला की लड़की उस लड़के के साथ चली गई, ऐसे चली गई, ये सब सुनने में तो अजीब लगता है। पर एक बात मैं कहना चाहूँगी कि जब भी लोग इस तरह की, देखिए दो बातें तो लोग बनाते ही हैं, क्योंकि जब गलत होता है तो फिर कहते हैं इतना सा गलत होता है तो उसके बाद भी इतना सा गलत हो जाता है। पर इस चीज़ के लिए कहीं ना कहीं थोड़े बहुत माँ बाप भी जिम्मेदार होते हैं।
क्योंकि देखिए, सोसाइटी से बच्चे बाद में सीखते हैं, पहले अपने घर से सीखते हैं। और उस केस में हालाँकि कोई माँ बाप नहीं चाहते कि उनकी बेटी जो है गलत हो या फिर गलत करे, पर होता है कि जब माँ बाप खासकर माँ तो देखिए अपने बच्चों को समय देती देती है, क्योंकि पूरा टाइम घर पे है तो वो समय दे देगी। पर अगर पिता अपनी बेटियों को समय देना शुरू कर दे, पिता अगर अपनी बेटियों से उनका हालचाल पूछने लगे, बेटियों से उनके स्कूल की बातें करने लगे, बेटियों से ही सब कुछ डिस्कस करने लगे कि हाँ उसे लगे कि नहीं, मेरे पास तो एक माँ जैसी फ्रेंड भी है और एक पिता जैसा दोस्त भी है, तो शायद अब वो बेटियाँ अपने अच्छे बुरे हर फैसले में अपने माँ बाप से शेयर करेंगी और माँ बाप की परमिशन लेंगी। तो ये जो बीच का जनरेशन गैप है ना, वो हमें ख़त्म करना होगा, तभी बच्चे हमारे करीब रहेंगे और दूसरों से जो है वो गलत चीज़ें नहीं सीखेंगे और दूसरों की तरफ नहीं जाएंगे। क्योंकि हम अपने बच्चों को अपने अपने कलेजे से लगा के रखेंगे, अपने दिल से लगा के रखेंगे, उनको अपना घर अच्छा लगेगा ना, तो कभी किसी दूसरे की तरफ वो देखेंगे भी नहीं। ये चीज़ हर पेरेंट्स को होना चाहिए। तो खासकर ये सिर्फ पिता, जितने भी पिता है ना, उनके लिए चेतावनी है कि आप अपने बच्चों को समय दें, खासकर बेटियों को ज़रूर समय दें, बेटों को भी दें, पर बेटियों को ज़रूर समय दें, ताकि वो समझ सके कि समाज में क्या सही है और क्या गलत है। और आपसे हर एक छोटी से छोटी आपके बच्चे आपसे बात शेयर करें, क्योंकि जब छोटी छोटी बात शेयर करेंगे ना, तो आपको पता चल जाएगा कि आपका बच्चा किस दिशा में जा रहा है। तो thank you so much, I hope so आपको ये मेरी बातें बुरी नहीं लगेंगी, और बुरी लगे तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको उस बात का भी जवाब दे दूंगी। Thank you so much आपके सपोर्ट के लिए, आपके प्यार के लिए धन्यवाद। Thank you.